हलो दोस्तों मिरा नाम प्रभाकर है और अगर तुम्हारे चैनल पर reused या फिर repeated content आ गया है तो आज दो-दो चैनल एक ही दिन में monetize हुए हैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या इनके चैनल पर मैंने बोला था करने के लिए और इन्हों ने क्या क्या काम किया है और इनका चैनल monetize हो गया है आपका भी चैनल monetize हो जाएगा इनके चैनल पर हम बहुत दिन से काम कर रहेते और एक चैनल पर तो बहुत ज़्यादा ही मतलब बात उनको बताई सारी डीटेल दी एक एक करके बताया कि कैसे कैसे कुछ करना है और एक चैनल पर सिर्फ दो-तीन बा चैनल monetize हुए हैं वो भी reused content, repeated content वाले, तो अगर तुम्हारे चैनल पर reused content आया है, तो ध्यान रखो, ये जो वीडियो बना रहा हूँ, इसमें जो चीजें बता रहा हूँ, ये चीजें कर लेना, और अभी तक मैंने reused content के उपर बहुत सारी वीडियो बना रखी है, तो आप वो भी देख लेना, क्योंकि हो सकता है, जो चीजें पहले बताई हो, वही चीजें आपके चैनल पर दिक्कत में हो, तो वो देख लेना, उससे problem ना solve हो, तो ये वाली वीडियो देख लेना, ये वीडियो से solve ना हो, तो मुझे Instagram पर message कर देना, एक बार अगर मैंने देख ल तो आप देख लो, ये message आया है, और यहाँ पर लिखा है, कि हेलो भाई, मेरा channel mono हो गया, आज, reused content था, पर एक बीडियो मैंने delete की थी, फिर भी, mono enable हो गया है, और लिखा है, पर आपके कहने पर, कुछ बीडियो मैंने delete भी कर दी थी, thank you, इतना support करने के लिए, और मुबार रखो, आपका channel monetize हो गया है, दोस्तों, इनका मैं, जो user name है, वो so नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर, यह Instagram पर message आया था, user name so करने से दिक्कत यह होती है, कि जो सामने वाला पर होता है, उनके पास बहुत सारे message चले जाते हैं, इसलिए नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, अब यह membership भी ली और screen sword भी बेज दिया, कि sir देख लो, membership ले ली है, please आप मेरा काम कर दो, जब कि membership का कोई ऐसा नहीं है, जहां पर पैसे वाली बात होती है, जहां पर लगने वाली होती है, कि time लगेगा, वहाँ पर मैं खुद बोल देता हूँ, कि आपको पैसे लगेंगे, और फिर काम होगा, लेकिन इन्होंने membership ले ली थी, तो मैंने का चलो, बहुत अच्छी बात है, आपने join कर लिया, तो इनका channel अब monetize हो गया है, तो मतलब मज़ा आ रहा है, मैं इसलिए share कर रहा हूँ आपके साथ, क्योंकि जब मुझे लगता है कि कोई चीज़ें आपको बताऊं, जिससे आपकी help हो, तो सबसे पहले मैं इनके first यहाँ पर message को दिखाता हूँ, repeated content इनके channel पर आया था, repeated content हो या reused content हो, सब एकी तरीके के होते हैं, थोड़े बहुत change होते हैं, तो ध्यान रखना वो चीज, तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने 16 अगस्त को message भेज दिया, जो कि यह wise recording यहाँ पर आ गई थी, तो मैंने का ठीक है, आपकी wise recording आ गए, कोई दिख करने, मैंने सुन लिया, फिर इनसे कहा, आप send करो link, इन्होंने link send किया, फिर इन्होंने, इनसे मैंने बताया, site word की जो वीडियो हो है, वो आपने बनाया है, या अपना content है आपक तो इन्होंने कहा, इन्होंने बताया, बात करके site बताई, sir हाँ, मेरा ही content है, वो अपना ही content है, किसी और का content नहीं है, मैंने का ठीक है, और इन्होंने लिखा, please guide me, और ये कह रहे थी, मैं बहुत डड़ी हुई हूँ, please आप मेरी help कर दीजिए, फिर इन्होंने कहा कि sir मैंन आप से membership भी ले लिया, ये साई चीज़े कह रही है, मैंने इनको बताया कि join पर click करो, कैसे लेना है membership ये पूछ रहे थे, फिर इनको बताया, मैंने कहा, ऐसे ऐसे कर लो, फिर इन्होंने 119 रुपे यहाँ पर कटवा के, मैं जो ये screenshot भी बेजा, कहते है, join ले लिया है, मैंन content लिख कर आया हुआ है, और reapply का option भी आ रहा है, अब उसके बाद इन्होंने फिर message बेजा कि, आप मुझे क्या करना चाहिए, कोई help, कोई problem ना आए, तो मैंने का, ABC learning वाली वीडियो आपकी है, क्या, तो इन्होंने का, हन जी, फिर मैंने इनको बोल के, इनके reply का जबाब द लगता है, and आपको tag, title, description सभी में लगाना जरूरी है, वीडियो लगाना जरूरी है, सभी वीडियो में लगाना जरूरी है, मतलब आपको tag, title, description सभी वीडियो में लगाना जरूरी है, इन्होंने का, okay sir, अब and आपको tag, title, description सभी वीडियो में लगाना जरूरी है, और उसके अब new upload करो तो इन्होंने का जी सर फिर इन्होंने भेजा फिर मैंने इनको लिखकर कहा good बस थोड़ा सा improvement है और तो इन्होंने का क्या जी सर मैंने का thumbnail भी बनाया करो तो इन्होंने थम्नेल भी बनाया करेंट बीडियो में तो जैसे वीडियो पांच मिनिट के और म्यूजिक दो मिनिट का है तो repeated content आ सकता है क्या तो मैंने इन्होंने फिर अपनी एक recording करके बेजी फिर उस पर मैंने इनको बोला था yes जबकि इस वाले option पर yes नहीं बोला था ठीक है उसके बाद इन्होंने अपना एक वीडियो न्यू लिंक बना कर भेजा फिर मैंने इनसे का आपके वीडियो में टैक्स नहीं है तो ऐसा क्यों हो तो इनको मैंने यहां पर बताया भी description में कि यह सारी चीजे इन्होंने बना कर भेज दिया किसे लिये लगाये तो है मैंने का यह टैक्स नहीं होते टैक्स एक जगार पर लगते हैं जो लगाना है आपको अपने वीडियो में यह इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यूटूब के पास जब तुम्हारा चैनल मोनिटाइजेशन में जाता है तो यूटूब को लगना चाहिए कि तुम अपने चैनल पर मेहनत कर रहे हो तुम अपने च तो इनको मैंने अपने दूसरे चैनल यानि Become Creators YouTube चैनल की वीडियो बेजी की अपने चैनल पर टैग, टाइटल वीडियो कैसे अपलोड करते हैं, फर्ष्ट वीडियो कैसे अपलोड करते हैं, वह वाली वीडियो दी, यहाँ पर ये वाली वीडियो है, तो इन्होंने ये आएं, क्योंकि 29 को रियपलाई है मेरे, सर कब तक बताओगे, मतलब कि जब कुछी का टाइम आ जाता है न रियपलाई का, तो इंतजार नहीं होता है, जब कि वो टाइम बहुत क्रूसियल टाइम होता है, वहाँ पर इंतजार करना जरूर ही होता है, अगर इंतजार कर बस दो-तीन बार ही देख लिया न, तो पता चल गया कि इस चैनल पर क्या प्रॉबलम है और क्या-क्या दिक्कते हैं, तो ये साही चीज़े हैं, अब उसके बाद ये दो वीडियो इनको, इनकी वीडियो थी, मैंने इस वीडियो में वाइस किसकी है, इन्होंने का, सर मेरे ह है, और तो नहीं है, तो मैंने का, नो, चेक करो, लॉंग वीडियो में है, I think so, तो इन्होंने का, सर जैसे साइट वर्ड वाली वीडियो की वीडियो में, मीड में कुछ वर्ड रिपीट हैं, ओके सर, तो मैंने का, नो प्रॉबलम कितनी भी उज़े हो, उस पर, तो उन्हो इन्होंने कहा आपने बोला न सरृ एडिट करो बट कैसे तो के मैं बताता हूं इडिट का way अगर कर सकते हो तो ठीक है नहीं तो मैं कर दुएगा तो इन्होंने बताया कि सर मैं ID password share करना पड़ेगा मैंने का Yes तो इन्होंने किаров सर थोड़ा सा रहम करो ID पासवर्ड शेयर मत कराओ क्योंकि यह प्रेवैसी का मामला है और मैं जल्दी आपको सीरसली बता रहा हूँ मैं जल्दी अपने चैनल पर ID पासवर्ड किसी का नहीं लेता हूँ और इन्होंने तो अपने आप ही बोल दिया कि कि ID आपका password और Gmail account वहाँ पर आपके सारे privacy होते हैं तो जल्दी किसी के साथ share नहीं करना है ठीक है मैं कुछ करता हूँ फिर किस वीडियो पर edit करके तो इन्होंने का ठीक है फिर मैंने इनसे बोला मैंने कुछ दिर बाद सोचा थोड़ा सा mind अपना लगाया फिर मैंने देखा इनके चैनल को दुबारा देखा मैंने कहा भीया तुम टेंसन बिल्कुल नलो रहने दो edit ना करो कोई दिक्कत नहीं इन्होंने क्लिका ओके सर थैंक्स फिर ओके कर दो best of luck हो जाएगा मैंने इनको लास्ट में बोल दिया ओके best of luck channel monetize हो जाएगा कर दो appeal कर दो apply कोई दिक्कत नहीं है तुम्हारा channel अब एकदम मतलब dollar दुबारा आने start होने वाले है यह ध्यान में रख लो mind में तो फिर इन्होंने का thank you sir फिर इनसे मैंने पूछा एक दिन बाद मैंने का any update इन्होंने का नहीं sir कल night में ही reply किया है पता नहीं क्या होगा फिर देख लो तुम्हारे सामन में है message यह लिखकर आ गया है congratulations your youtube channel with craft easy learning channel monetize हो गया है मैंने कहा बहुत अच्छा है sir monetize हो गया thank you so much congratulations dear keep doing well मैंने इनको बता दिया और आप सबको दोस्तों बता दूँ कि अगर आप सबका channel monetize हो जाता है हमारी वीडियो को देख कर तो आप अपने channel पर हमारे तरफ से एक वीड कर लेना दोस्तों आपका channel monetize हो गया technical प्रभाकर की तरफ से बहुत बहुत मुबारक बाद और आप ऐसे ही काम करते रहें आपका channel और आगे बढ़ता जाएगा thank you so much दोस्तों ये clip आप use कर सकते हैं इतनी clip को और आपको दोस्तों बता दूँ कि अगर आप channel पर पहली बार आ हो तो subscribe कर लेना bell icon को press कर देना और और दोस्तों वीडियो को like करना बिल्कुल मत बोलना मिलता हूं next वीडियो में तब तक के लिए take care bye bye अपना ख्याल रखिए thank you so much वीडियो देखने के लिए